नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे एनटीपीसी लिमिटेड कंपनी के फंडामेंटल के बारे में। इस पूरे वीडियो में कंपनी के फंडामेंटल के बारे में बात करेंगे, साथ साथ कंपनी के फाइनेंशियल नंबर को देखेंगे, साथ साथ कंपनी की डिटेल को भी देखेंगे। सबसे पहले कंपनी का हिस्टोरिकल पी देख लेते हैं तो कंपनी का मीडियम पी अभी हाल फ़िलहाल में जो है साढ़े बारह के आसपास है। वहीं कंपनी का करंट पी रेशियो भी हाल फ़िलहाल में जो है उन्नीस के आसपास है। यानी कि कंपनी अपने मीडियम पी से थोड़ी सी महँगी वैल्यूएशन पर भी हाल फ़िलहाल में ट्रेड कर रही है और कंपनी जो है पी रेशियो वाइज थोड़ी सी महँगी है। इसके बाद कंपनी के फाइनेंशियल नंबर को देख लेते हैं तो लास्ट पाँच क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू में जो है फ्लैट ग्रोथ देखने को मिली है, जिसमें लास्ट दिसंबर के क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू जो है तैंतालीस हजार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ रहा है। वहीं कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट पाँच क्वार्टर में कंपनी नेट प्रॉफिट में जो है हल्की सी ग्रोथ देखने को मिली है, जिसमें लास्ट दिसंबर के क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है पाँच हजार दो सौ नौ करोड़ रहा है। Overall company financial number wise जो है काफी ठीक ठाक दिख रही है। इसके बाद कंपनी के नेटवर्थ को देख लेते हैं तो पिछले पांच साल में कंपनी नेटवर्थ में जो है काफी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिली है, जो कि साल दो हजार उन्नीस में कंपनी नेटवर्थ एक लाख चौदह हजार दो सौ चौसठ करोड़ थी, जो कि साल दो हजार तेईस में कंपनी नेटवर्थ बढ़कर हो गई एक लाख पचास हजार नौ सौ चौपन करोड़। यानी कि पिछले पांच साल में कंपनी नेटवर्थ में जो है काफी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिली है। इसके बाद कंपनी शेयर का बावन वीक का हाई और लो प्राइस देख लेते हैं तो कंपनी शेयर का करंट क्लोजिंग प्राइस आज का जो है तीन सौ उनसाठ रुपए पच्चीस पैसे है, जिसमें कंपनी शेयर का बावन वीक का हाई प्राइस जो है तीन सौ चौहत्तर रुपए पचास पैसे है और कंपनी शेयर का बावन वीक का लो प्राइस जो है छाछठ रुपए अस्सी पैसे है। कंपनी का ऑल टाइम हाई प्राइस भी तीन सौ चौहत्तर रुपए पचास पैसे है, यानी कि पिछले एक साल में कंपनी शेयर प्राइस ने जो है काफी बड़े रिटर्न दिए है। इसके अलावा कंपनी शेयर जो है ऑल टाइम हाई के आसपास है। इसके बाद कंपनी रिटेल को देख लेते हैं तो कंपनी जो है power generation and distribution sector में आती है। इसमें कंपनी का मार्केट कैप जो है तीन लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ करोड़ है, जिसका कंपनी जो है लार्ज कैप में आती है। वही कंपनी का पी रेशियो उन्नीस है, वही price to book value company का दो है। रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी का बारह परसेंट है, रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड जो है कंपनी का दस परसेंट है। वही कंपनी के ऊपर डेट की बात करें तो कंपनी पे ओवरऑल डेट जो है दो लाख बीस हजार बाईस करोड़ है, जो कि कंपनी पे डेट जो है काफी ज्यादा है। कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो company debt to equity ratio एक दशमलव पचास है। Normally debt to equity ratio एक से कम होना चाहिए। इसके बाद कंपनी के पी रेशियो का इंडस्ट्री के पी तुलना करते हैं तो कंपनी का पी रेशियो उन्नीस का है, वही इंडस्ट्री का पी रेशियो जो है तेईस का है, यानी कि कंपनी अपने इंडस्ट्री के आसपास की वैल्यूएशन पे भी हाल फिलहाल में ट्रेड कर रही है। वही कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग इक्यावन दशमलव एक परसेंट, जिसमें से लगभग जीरो परसेंट प्लेज है। वहीं शेयर की फेस वैल्यू दस है और कंपनी के एमडी और सीईओ जो है गुरुदीप सिंह है। ओवरऑल कंपनी के फंडामेंटल की बात करें तो कंपनी फंडामेंटली थोड़ी ही महंगी है, इसके अलावा थोड़ी सी वीक है, जिसमें कंपनी के नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो कंपनी रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड जो है पंद्रह परसेंट से काफी कम है। इसके अलावा कंपनी के ऊपर डेट जो है काफी ज्यादा, जिस कारण से कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो भी काफी ज्यादा है। और आप जिस भी कंपनी का फंडामेंटल को देखना चाहते हो उस कंपनी आप कमेंट बॉक्स सजेस्ट कर सकते हैं। और हमारे चैनल से रिलेटेड सारी अपडेट के लिए हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी जो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बाकी अगर आपको वीडियो से वैल्यू मिली हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।